बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। सांस आप ले लें या थोड़ा थोड़ा पानी पी लें तो उसके बाद या ठीक शुरू करें। बहुत भागते हुए आए हैं दोनों। ये बस लोग जानना चाह रहे थे कि सेशन कब शुरू करवाएंगे आप?
देखिए, पूरा देश ये जानना चाहता है कि अगर कोई अपने आप को भारतीय कहे और विदेशी धरती पर जाकर भारत का अपमान करे, और माफी वीर तो वो है ही, सुप्रीम कोर्ट में तो कई बार माफी मांगी है कान पकड़ के, एक बार देश से भी माफी मांग ले कि
अरे भाई कोई काम किया हो तो माफी मांगे। वो कहने जब हमने कुछ बोला ही नहीं, आप करो माफी मांग लो, माफी मांग लो, सबूत दो।
हाँ हाँ अच्छा हाँ, मैं बताता हूं।
हाँ,
प्रतीक जी, आप कहते हैं कुछ बोला नहीं, आ, ये कहां पे हुआ आप मुझे बताइए। जो बात उन्होंने, एक एक मिनट, मैं आपको जरा मैं भी पूछ लूं।
कैम्ब्रिज में
आप मुझे ये बताइए, कोई व्यक्ति ये कहे कि हमारी संप्रभुता पर दूसरे देश जो हैं वो हस्तक्षेप करे, क्यों करे भाई? एक देश का मतलब ही यही होता है कि हमारे अंदरूनी मामले में कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा, पहली बात। दूसरी बात, झूठ बोला। मैं चुनौती दे रहा हूं यहां इस मंच पे, श्री नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री हैं, सबके प्रधानमंत्री हैं। किस वक्तव्य में उन्होंने कहा प्रतीक जी कि जो सिख हैं, जो मुसलमान हैं, ये द्वितीय श्रेणी के नागरिक हैं? ये Rahul Gandhi की हिम्मत कैसे हुई कि भारत की धरती के बाहर जाके इस तरह का वक्तव्य दे और इसीलिए माफी मांगे।
आ, रोहन जी जवाब देंगे? मतलब मेरा तो सिर्फ पहले से एक छोटा सा निवेदन, आप तो पक्का जवाब देंगे, इनका तैयारी करके आए हैं। मेरा तो ये मतलब था कि I love you कब कहेंगे, मतलब किसी और से नहीं, विपक्ष वाली उसे I love you कब कहने वाले, इसका जवाब थोड़ी देर में दीजिएगा। पहले वकील भी हैं और तैयारी के साथ, कागज के साथ आए हैं, और आप पूरे सबूत के साथ बताइए।
देखिए, जब झूठ होता है तो तैयारी ज्यादा करनी पड़ती है, सच को तैयारी की जरूरत नहीं पड़ती है।
और जो आप कहेंगे, जो और जो आप कहेंगे हम मानेंगे, लेकिन कोई ऑडियो वीडियो ना चलाइएगा, क्योंकि मैं मैं अपने मंच से ये, आप जो कहेंगे अरे रोहन जी जो बोल रहे हैं वो सच बोल रहे हैं, तो ऑडियो वीडियो चलाने की जरूरत ही नहीं कोई,
बिल्कुल जी बिल्कुल, चलिए ठीक है। आपने बिल्कुल, आपको आपको जितना भरोसा अगर ये लोग कर लेना तो संसद कब से चल चुकी होती है। देखिए, मुद्दा अभी उन्होंने कहा कि हस्तक्षेप, मैं चैलेंज के साथ कहता हूं, मैं यहां पे बैठा हूं, जिम्मेदारी से बोलता हूं। इनके प्रवक्ता रविशंकर प्रसाद ने एक वर्ड यूज किया, इंटरफियरेंस, और ये कहा, मैं इसीलिए वीडियो चला रहा था पर आपने कहा मत चलाइए, पर उन्होंने ये कहा कि Rahul Gandhi जी ने शब्द यूज किया कि इंटरफियरेंस और हस्तक्षेप।
क्योंकि हाँ।
मैं चैलेंज करता हूं gaurav bhatia को, अगर ये वर्ड कहीं पे भी Rahul Gandhi ने यूज किया हो तो मैं रेजिग्नेशन अभी देके पार्टी छोड़ दूंगा, पॉलिटिक्स छोड़ दूंगा। अगर ये वर्ड यूज दिखा दे तो ये छोड़ दे, आज मैं जाहिर मन से आज चैलेंज करता हूं, करके दिखा। कब तक झूठ फैलाओगे भाई साहब? हस्तक्षेप और इंटरफियरेंस, अगर ये वर्ड कहीं पे भी यूज हुआ है सारी स्पीचेस में, मैं वापस चैलेंज करता हूं यहां से। आप बता दें,
अच्छा, दो चैलेंज आ चुके हैं, फैसला आप लोगों के पास है, अब आप बताइए, क्योंकि इन्होंने तो कह दिया मैं पार्टी छोड़ दूंगा, यहीं से रिजिग्नेशन भेज दूंगा, अब आप बताइए इंटरफेरेंस वर्ड का यूज इस्तेमाल हस्तक्षेप कहां इस्तेमाल हुआ?
ये वर्ड के साथ बताइए, आगे पीछे मत जाइए। हस्तक्षेप, इंटरफेरेंस बताइए।
चलिए हाँ देखिए, मैं मैं उत्तर दे देता हूं।
क्योंकि ये समय हो जाए तो फिर तय हो जाएगा पार्लियामेंट भी।
हस्तक्षेप वर्ड इस्तेमाल किया है, ये चैलेंज कर रहे हैं। देखिए वकील नहीं है लेकिन अच्छा आर्ग्यूमेंट लगा मुझे, क्योंकि अंग्रेजी में Rahul Gandhi बोल रहे थे तो हस्तक्षेप तो कहेंगे नहीं।
अच्छा तो इंटरफेरेंस बताओ, इंटरफेरेंस बता दो, बीच में नहीं जवाब ही पूछा।
अब बीच में देखिए आप, आप प्रतीक भाई, मैं कह रहा हूं आप उनको अभी आधा मिनट और
हाँ ये मेरी जिम्मेदारी, ये मेरी जिम्मेदारी, ये मेरी जिम्मेदारी,
अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है।
बुलाइए।
मेरी जिम्मेदारी
अक्सर ऐसा होता है जब कमजोर कोई समझता है, क्यों ऐसे कर रहे हैं,
अच्छा इंटरफेरेंस, अच्छा ठीक, आप, आप, आप मजबूत है, महाबली है, बताइए इंटरफेरेंस बताइए।
ऐसे मत
अच्छा ठीक।
ना ना हाँ, यू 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 when जब आप बोलेंगे तो आप बोलेंगे, बिल्कुल नहीं टोका, वो फ्लो जो होता है वो टूटता है।
मैं अपनी बात अपने तरीके से मैं रुक सकता हूं। हाँ बिल्कुल, मैं ये आशा मैंने टोका नहीं था इसीलिए इनको। हाँ बिल्कुल, धन्यवाद, धन्यवाद।
रोहन जी बहुत अच्छे प्रवक्ता हैं।
देखिए मैं आपको क्रमवार तरीके से बताता हूं, एक भारतीय होने के नाते, और मुझे ये आशा है कि पूरा देश आपका कार्यक्रम देख रहा है, वो भी हमारी बात से सहमत होगा। Rahul Gandhi ने क्या कहा? Rahul Gandhi ने कहा भारत में लोकतंत्र खत्म हो गया है। उन्होंने ये भी कहा कि मीडिया जो है वो डरता है, अपना काम नहीं करता। मैं पूछना चाहता हूं, ये जो चौपाल है, क्या News18 और prateek dwivedi थर-थर कांपते हैं? आज लोकतंत्र खत्म हो गया है? पहली आपत्ति। दूसरी आपत्ति, वो कहते हैं कि न्यायपालिका हमारे देश में खत्म हो गई है। आप याद करिए, पवन खेड़ा इन्हीं के साथी हैं, गिरफ्तार होने जा रहे थे, सर्वोच्च न्यायालय ने रोक लगा दी, न्यायपालिका कैसे खत्म हो गई है? तीसरी आपत्ति जो मुझे है, जो मैंने बता दिया कि आपने कहा कि भारत में प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि जो सिख हैं और जो मुसलमान हैं ये द्वितीय श्रेणी के नागरिक हैं। चौथी बात मेरी आपत्ति, उन्होंने कहा मैं कश्मीर में था, एक आतंकवादी खड़ा था, उसने मेरी आंखों में देखा, मैंने उसकी आंखों में देखा, इलू इलू प्यार हो गया। वाह, अरे अगर आतंकवादी मुझे दिखाई देगा, मैं सबसे पहले या तो कोशिश करूंगा कि उसको पकड़ लूं, और वरना पुलिस को बताऊं कि भैया ये आतंकवादी है, मेरे देश की सुरक्षा पे ये हमला कर सकता है। Rahul Gandhi वह इलू इलू करते हैं। आप मुझे बताइए, ये बातें विदेशी भूमि में कहना कितना अच्छा है। और अंत करूंगा एक बात कह के, ये वही Rahul Gandhi है, मत भूलिएगा, और प्रमाण अगर मांगेंगे तो दे दूंगा, जिन्होंने चुनाव के दौरान कहा रफेल रफेल चौकीदार चोर है देश के प्रधानमंत्री को, और सर्वोच्च न्यायालय ने कहा ये तुमने क्या कहा है, तो कान पकड़ के माफी मांगी। जजमेंट है, it has been reported in a Supreme Court judgment. ऐसे व्यक्ति की क्या क्रेडिबिलिटी है? और देश आज उनसे ये सवाल पूछ रहा है जो मैंने इस मंच से उठाए हैं। धन्यवाद।